alwar जिले के सरिस्का टाइगर रिजर्व की बफर जोन से निकला हुआ ढाई साल का बाघ 12 घंटे बाद फिर location बदल चुका है। रात दो बजे गांव दुनवास से निकलकर बहरोड़ के गांव पहाड़ी जैनपुर बास के पास दोपास की ढानी में क्षेत्र में पहुंच गया है। यहां दिन भर सरसों के खेतों में रहा है और शाम करीब साढ़े पांच बजे फिर से मूव कर गया, जो सोतानाला इंडस्ट्रीज एरिया और गुंती गांव की तरफ बढ़ रहा है। पिछले 48 घंटे से सरिस्का टाइगर रिजर्व की टीम लगातार बाघ का पीछा कर रही है, लेकिन पकड़ नहीं पा रही। गांव गुजरवास मोहम्मदपुर के बीच से निकलकर tiger मोहम्मदपुर की कुड़ी घोशाला से कुछ दूरी पर निकलकर दोपास की ढानी के पास सरसों के खेतों में पहुंच गया। वन विभाग की टीम tiger के अंतिम पगमार्क के आधार पर सुबह 11 बजे से ढाणी में तैनात है। बहरोड पंचायत समिति की ग्राम पंचायत पहाड़ी के सरपंच जगदीश रावत ने विशेष सूचना जारी की, जिसमें लिखा कि एक tiger सरिस्का अभ्यारण्य से निकलकर haryana क्षेत्र में चला गया, वापस घूमकर बधीन गांव में पगमार्क मिले। वन विभाग ने tiger की location पहाड़ी के खेतों में बताई है। अभी यह बाघ पकड़ा नहीं गया है, इसलिए सरसों के खेतों में काम पूरी सावधानी से करें। महिलाओं और बच्चों को घरों से बाहर नहीं निकालें। गांव दूनवास के युवक देवेंद्र जाट ने बताया कि महेंद्र के मकान के आसपास और सरसों के खेत में कल tiger के अंतिम पगमार्क देखे गए। टीम ने सरसों के खेत के चारों ओर देखा तो बाहर निकलने के पगमार्क नहीं थे, जिसके बाद जाल बिछाया गया। रात दो बजे तक वन विभाग की टीम डांगीवास बानसूर गांव के कच्चे रास्ते पर खड़ी रही। जब यहां से tiger नहीं निकला तो टीम ने अपनी location बदली, जिसके बाद tiger के यहां से निकलने के निशान मिले हैं। Sariska tiger reserve ranger Shankar Singh Shekhawat के नेतृत्व में वन विभाग के करीब 20 कर्मचारी और अधिकारी ढूंढने में जुटे हैं, जिसमें ताल वृक्ष रेंज के रेंजर दिलीप सिंह भी टीम के साथ मौजूद हैं। वहीं बहरोड रेंज के हंसराज यादव, पंकज सहित बड़ी संख्या में वन्यकर्मी तैनात हैं। वहीं सरिस्का टाइगर रिजर्व के डीएफओ देवेंद्र सिंह जगावत सरिस्का से बहरोड के लिए रवाना हो चुके हैं, जो देर रात को tiger की location के पास पहुंचेंगे।
बाघ का मूवमेंट है दूनवास से और ये जैनपुरवास तक पहुंचा। यहाँ पे लास्ट हमें सरसों खेतों तक पगमार्क मिले। सुरक्षा, बाघ की सुरक्षा, पब्लिक की सुरक्षा को मद्देनजर रखते हुए हम पब्लिक से वही अपील कर रहे हैं बार बार कि जब तक विभाग की तरफ से कोई पुख्ता रिपोर्ट ना आ जाए बाघ के आगे विचरण की, तब तक वो अपने खेतों में कार्य के लिए न जाए और रात्रि में इधर उधर नहीं घूमे।